गंतन्त दिवस को ध्यान में रखते हुई पंजाब पुलिस और ब्यसेफ के जवानों ने भारत पाक सीमा से सटे इलाकों में सर्च ओपरेशन चलाया पठानकोर्ट एरवेज हमले के बाद पठानकोर्ट जिला बिहत समवेदन शील जिला माना जाता है जिसके चलते सुरक्षा एजिंसिया इलाके में शांती बनाये रखने और सुरक्षा परिधी को मजबूत करने के लिए अकसर सर्च ओपरेशन चलाती रहती है जिसके चलते 26 जनवरी को सर्च ओपरेशन चलाया जाएगा वहीं कंतत दिवस को ज्यान में रखते हुए आज भारत पाक सीमा से सटे शेत्र बम्याल में पुलिस और बीसिप द्वारा जिसका नेतित्व स्पी मनोज कुमार ने किया इस मौके पर सीमा वर्ती शहर बम्याल को चावनी में तब्दील कर दिया गया जिसके मुताबिक ये सर्च ओपरेशन वम्याल के उज दर्या और भारत पाक सीमा पर गुजरान कैंपो के खंडरों के पास शुरू किया गया जिते क्रीमिनल बंदे हो सकते या वो सर्च करांगे जो भी चीज सर्च तो बाद मिलेगी उस तो बात अनू दस्या जाएगा जिए जिए सर्च ओपरेशन हो रहे नहीं चेकींगा भी हो रहे नहीं तो ये सारा जिड़ा साठे एसेसपी साव दे हुकमा अनूसार देडीजीपी पिंजाब बलों करा जा रहे है